भारत में मानसून एक सीजन ही नहीं बल्कि एक त्योहार की तरह आता है, जिसके साथ कई सारी चीजें जुड़ी हुई होती हैं, चाहे वो खान पान हो, पहनावा हो या कोई फेस्टिवल। मानसून न केवल हमारे देश के क्लाइमेट को इन्फ्लुएंस करता है, बल्कि हमारे देश के फूड सिक्योरिटी और दूसरे सोशल इकोनॉमिक फैक्टर्स के लिए भी एक क्रिटिकल रोल प्ले करता है। तो आज के इस वीडियो में हम मानसून के बारे में डिस्कस करेंगे और इसके फॉर्मेशन, रिट्रीट एटसेट्रा के बारे में जानेंगे। सबसे पहले समझते हैं मानसून को। मानसून दरअसल एक अरेबिक वर्ड है जिसका ओरिजिन मौसम वर्ड से हुआ है। इस वर्ड का लिटरल मीनिंग होता है season of winds. Even meteorological context में भी मानसून एक ऐसा विंड्स सिस्टम है जो एक साल में अपना डायरेक्शन चेंज कर रिवर्स डायरेक्शन में बहने लगता है। मानसून विंड्स द्वारा इन्फ्लुएंस्ड क्लाइमेट को मानसून टाइप क्लाइमेट कहते हैं। इंडिया का क्लाइमेट भी मानसून टाइप क्लाइमेट ही है। खैर, मानसून टाइप क्लाइमेट को हम बाद में देखेंगे, पहले मानसून को थोड़ा और डिटेल्स में समझने की कोशिश करते हैं। मानसून केवल इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड के कई लोकेशंस में जैसे साउथ ईस्ट एशिया एटसेट्रा में भी देखने को मिलता है। लेकिन आज के हम इस डिस्कशन को मेनली इंडियन सबकॉन्टिनेंट के कॉन्टेक्स्ट में ही लिमिट रखेंगे। इंडियन मानसून विंड्स मेनली दो तरह के होते हैं, साउथ वेस्ट मानसून और north east monsoon. South west monsoon June से सितंबर के मंथ्स में पाया जाता है और इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इस टाइम पीरियड में बारिश मेनली इसी मानसून विंड्स के कारण होती है। इसके विपरीत नॉर्थ ईस्ट मानसून अक्टूबर से नवंबर के मंथ्स में देखा जाता है। इसे रिट्रीटिंग मानसून से भी जाना जाता है। इससे मानसून विंड्स से केवल तमिलनाडु के कुछ पार्ट्स में ही बारिश होती है। फॉर्मेशन ऑफ मानसून। मानसून एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स मीटियोरोलॉजिकल फिनोमिना है जिसे अभी तक मीटियोरोलॉजिस्ट्स बिल्कुल सटीक तरीके से समझ नहीं पाए हैं। मानसून को एक्सप्लेन करने के लिए कई सारे साइंटिस्ट्स द्वारा कई सारे थ्योरीज दिए गए हैं, लेकिन कोई भी थ्योरी अभी तक इसे सही ढंग से एक्सप्लेन नहीं कर पाया है। मॉडर्न थ्योरी के अनुसार मानसून के फॉर्मेशन कई सारे फैक्टर्स की वजह से होते हैं। आइए इन फैक्टर्स को एक एक करके समझते हैं। मानसून के फॉर्म होने के पीछे सबसे पहला रीजन है लैंड और वाटर की डिफरेंशियल हीटिंग। जी हाँ, लैंड वाटर के मुकाबले जल्दी गर्म और ठंडा हो जाता है और इस वजह से लैंड और ओशियन के बीच एक प्रेशर गैप क्रिएट होता है और यही गैप विंड्स के एनुअल रिवर्सल का कारण बनता है। मानसून फॉर्मेशन के लिए दूसरा सबसे बड़ा कारण है shifting of intertropical convergence zone. अब आप सोच रहे होंगे कि ये इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन यानी ITCZ क्या होता है। ITCZ इक्वेटर के नजदीक एक लो प्रेशर बेल्ट होता है जहां ट्रेड विंड्स आपस में कन्वर्ज हो जाती हैं और इस कारण इसे इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहा जाता है। अगर आपको याद होगा, हमने अपने साइक्लोन वाली वीडियो में भी ITCZ का जिक्र किया था। आप वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं।
जून जुलाई मंथ्स में आईटीसीजेड इंडिया के नॉर्थ में टिबेटन प्लेटो के पास शिफ्ट हो जाती है, जिससे मानसून विंड्स और भी स्ट्रांग होती है। सिमिलरली अक्टूबर नवंबर के मंथ्स में यही आईटीसीजेड इक्वेटर के साउथ में शिफ्ट हो जाती है, जिससे इंडियन सबकॉन्टिनेंट से रिट्रीट हो रहे विंड्स को मजबूती मिलती है। मानसून फॉर्मेशन के लिए तीसरा रीजन है टिबेटन प्लेटो का हीटिंग। टिबेटन प्लेटो एक जाइंट हाई एल्टीट्यूड प्लेटो है जो साउथ वेस्टर्न चाइना में लोकेटेड है। मार्च से जून के महीने में ये हाई एल्टीट्यूड प्लेटो बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है, जिसकी वजह से इसके ऊपर एक low intense pressure zone create होता है और इसे इंडियन ओशन से वाटर वेपर से भरी विंड्स टिबेटन प्लेटो पर बने लो प्रेशर की ओर रश करते हैं। इसे ही साउथ वेस्ट मानसून विंड्स कहते हैं। अपने कोर्स के दौरान ये विंड्स कूल होती हैं और इससे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में बारिश होती है। इन सबके अलावा एक और फैक्टर है जो मानसून के फॉर्मेशन में एक अहम भूमिका निभाता है और वो है जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम एक rapidly moving high altitude wind system है जो वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में जिग जैग पाथ में मूव करते हैं। वैसे तो जेट स्ट्रीम का मानसून फॉर्मेशन में एग्जैक्ट रोल का अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन मानसून के ऑनसेट के साथ जेट स्ट्रीम्स का एक स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है। मानसून का ऑनसेट होने का टाइम जेट स्ट्रीम के सबकॉन्टिनेंट से विड्रॉवल पर डिपेंड करता है। जैसे ही जेट स्ट्रीम नॉर्थर्न इंडिया से विड्रॉ होना शुरू होती है, वैसे ही धीरे धीरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इंडियन मानसून विंड्स का एडवेंट होता है। इन सब के अलावा कुछ पीरियोडिक मेटेरोलॉजिकल फिनोमिनाज जैसे कि Indian ocean dipole, El Nino और ला नीना एटसेट्रा भी मानसून फॉर्मेशन और रिट्रीटिंग को इन्फ्लुएंस करते हैं। एल नीनो के समय मानसून विंड्स में कमजोरी देखा गया है, जबकि वहीं ला नीना इवेंट में मानसून विंड्स इंडियन सबकॉन्टिनेंट में काफी स्ट्रांग हो जाती है। मानसून के फॉर्मेशन में अगर इंडियन ओशन के डायरेक्ट रोल की बात करें तो इसमें मोजाम्बिक करंट का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। ये करंट एक वार्म करंट है और ये मेडागास्कर के कोस्टल एरिया से फ्लो होती है, जो कि एक परमानेंटली हाई प्रेशर जोन है। इससे वाटर वेपर से लोडेड विंड्स मानसून विंड्स की ओर मूव करती हैं और उसे और स्ट्रेंथन करती है। तो यहाँ हमने उन सारे फैक्टर्स को देखा जो मानसून के फॉर्मेशन के लिए जरूरी होते हैं, लेकिन ये मानसून विंड्स असल में सेट और रिवर्स कैसे होता है, आइए देखते हैं। ऑनसेट ऑफ मानसून्स। अप्रैल और मई के मंथ्स में इंडियन सबकॉन्टिनेंट बहुत ज्यादा हीटेड हो जाती हैं और इसी वजह से टिबेटन प्लेटो पर एक intense low pressure system generate होता है, लेकिन इसी समय इंडियन ओशन के साउथ में एक हाई प्रेशर सिस्टम रहता है। साइमल्टेनियसली इसी समय ITCZ 40 डिग्री एन में शिफ्ट हो जाता है। इसके कंबाइंड इफेक्ट से इंडियन ओशन से विंड्स इंडियन सबकॉन्टिनेंट की तरफ रश करने लगता है और इसे ही साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं।
अपने कोर्स में ये south west monsoon winds Indian peninsula से टकराता है और दो ब्रांचेस में बांट दिया जाता है। पहला ब्रांच इंडियन ओशन की ओर होकर इंडियन सबकॉन्टिनेंट में एंटर करता है, जिसे बे ऑफ बंगाल ब्रांच कहते हैं। दूसरा ब्रांच वेस्टर्न घाट्स के पैरेलल नॉर्थ की ओर ट्रेवल करता है, जिसे अरेबियन सी ब्रांच कहते हैं। इस ब्रांच से इंडिया के वेस्टर्न घाट्स, गुजरात, राजस्थान से लेकर दिल्ली तक बारिश होती है। जुलाई अगस्त से लेकर सितंबर तक रेनफॉल करने के बाद ये मानसून विंड्स रिवर्स हो जाती हैं, जिसे हम रिट्रीट ऑफ मानसून कहते हैं। रिट्रीटिंग मानसून। मानसून का रिट्रीटिंग इंडियन सबकॉन्टिनेंट और टिबेटन प्लेटो में टेम्परेचर ड्रॉप के साथ शुरू होता है। टेम्परेचर ड्रॉप होने की वजह से टिबेटन प्लेटो में लो प्रेशर की जगह हाई प्रेशर बनता है, जिससे मानसून विंड्स के रिवर्स होने की प्रोसेस शुरू हो जाती है। इसके साथ ही अक्टूबर नवंबर मंथ में आईटीसीजेड इक्वेटर के साउथ में शिफ्ट हो जाती है और ट्रेड विंड्स वहां जाकर कन्वर्ज होने लगती है। इस प्रोसेस से रिट्रीटिंग मानसून विंड्स और मजबूत होती है। रिट्रीटिंग मानसून या नॉर्थ ईस्ट मानसून की एक खास बात यह है कि इससे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में कहीं बारिश नहीं होती सिवाय तमिलनाडु के। जी हाँ, तमिलनाडु की टोपोग्राफी कुछ ऐसी है कि रिट्रीटिंग मानसून विंड्स से लाए मॉइस्चर से यहाँ अक्टूबर और नवंबर महीने में बारिश होती है। रिट्रीटिंग मानसून फरवरी मार्च तक पूरी तरह कंप्लीट हो जाती है। तो दोस्तों, ये था एक ब्रीफ डिस्कशन मानसून के फॉर्मेशन और उसके रिट्रीट के बारे में। मिलते हैं आपसे ऐसी ही एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, लेकिन तब तक के लिए जय हिंद।